मनोज जी, क्या लगता है आपको? अब तो ये कह रहे हैं कि आंदोलन स्थगित किया लेकिन संवाद नहीं स्थगित होगा, लोगों से बात करते रहेंगे और लोगों को कहते रहेंगे कि किसानों के साथ जो खड़ा हुआ या किसानों की बात पर जिसमें ध्यान नहीं दिया उसको वोट मत देना या उसका देख लेना क्या करना है। तो आंदोलन मतलब ये आंदोलन आपके लिए चुनाव में आंदोलन स्थगित हो गया, लेकिन आंदोलन का भूत अभी भी आपके पीछे पड़ा हुआ है, माने इस बात को?
देखिए गौरव जी, ऐसा है, माननीय प्रधानमंत्री जी ने बड़ा दिल दिखाते हुए किसानों की सारी मांगे लगभग मान चुके हैं।
हम्म
MSP पर एक कमेटी गठित हो गई, पराली के ऊपर जो आ, क्रिमिनल लायबिलिटी थी धारा चौदह पंद्रह हटा दी गई है, बिजली संशोधन बिल के ऊपर एक स्टेक होल्डरों से बात की जाएगी, उसके बाद जो स, जो मुआवजे की बात है उस पर भी सैद्धांतिक सहमति बन गई है, और जो सजा का प्रावधान था उस पर भी एक सहमति बन रही है। लेकिन सवाल ये उठता है कि जब Samyukt Kisan Morcha सारी बातें मान चुका है और जो सतीश जी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, मैं उनको दो तीन तथ्य मैं बता देता हूं। देखिए, आप भ्रम ना फैलाएं, उत्तर प्रदेश सरकार में योगी आदित्यनाथ जी के समय में एक लाख छियालीस हजार करोड़ रुपए गन्ने का भुगतान किया गया, जबकि जो बाकी सरकारें थी बी एस पी और सपा के समय मात्र छियानवे हजार करोड़ रुपए का ही भुगतान हुआ उनके दस साल के शासनकाल में। जहां तक एस ए पी का सवाल है तो आपने देखा कि एस ए पी बढ़ाने का काम भी योगी सरकार ने किया, दो सौ नब्बे रुपए, तीन सौ चालीस।
नहीं तो ये ये आप मानते हैं मनोज जी, मैं आपकी बात समझ गया, क्या आप ये बात मानते हैं कि इस चुनाव में मतलब इतनी सारी कवायद के बाद भी चाहे पंजाब हो, उत्तराखंड हो, उत्तर प्रदेश हो, आपको ये सफाई देती रहने पड़ेगी, आपको किसानों को ये बताते रहना पड़ेगा कि देखो हमने क्या किया, और आंदोलन का ये जो पूरा ये एक साल से ज्यादा आंदोलन चला, ये आपके लिए चुनौती तो बना रहेगा, विरोधी पार्टियां इसको लेकर आप पर हमले करते रहेंगी।
देखिए गौरव गौरव जी, ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी, आपने देखा कि पिछले चुनाव में भी विजय होकर आए, आसाम में हम लोग दोबारा से चुनाव सरकार बना करके आए, पांडिचेरी में पहली बार सरकार बनाया उसी आंदोलन के दौरान ही, और बंगाल में भी सतहत्तर सीटें हम लोग जीत करके आए।
हम्म
यह हमारे लिए, हमारा एक ही उद्देश्य है, नरेंद्र मोदी सरकार का एक उद्देश्य है, किसानों का भला कैसे हो, किसानों की आय दुगनी कैसे हो, उसी उद्देश्य से नरेंद्र मोदी सरकार किसानों के साथ खड़ी हुई है। लेकिन कुछ चंद लोग हैं, उनकी राजनीतिक रोटियां सेकनी थी, उनको उत्तर प्रदेश के चुनाव उनको दिखाई दे रहे थे, उसके बाद ये पंजाब के चुनाव दिखाई दे रहे थे, और कुछ राजनीतिक दल भी हैं, कुछ राजनीतिक भी दल भी हैं जिनके पेट में दर्द होना शुरू हो गया है।
नहीं लेकिन लेकिन देखिए अब सच्चाई है सामने, इससे आप मुंह तो छिपा नहीं सकते। चुनाव पे आ गया, राजनीति इस पे हो रही है।
देखिए गौरव जी, गौरव जी ऐसा है कि
नाहिद लारी खान इस वक्त हमारे साथ हैं, एस पी की प्रवक्ता। मैं आ रहा हूं मनोज जी, जवाब सबको बोल लेने देते हैं फिर ओपन करते हैं डिबेट। नाहिद नाहिद लारी खान हमारे साथ हैं, एस पी के प्रवक्ता हैं। नाहिद जी, तो क्या समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में या जहां जहां चुनाव लड़ रही है, क्या किसान आंदोलन को मुद्दा अभी भी बनाएगी?
गौरव जी, सबसे पहले तो मैं कहना चाहूंगी जनरल रावत जी, उनकी पत्नी और ग्यारह अन्य जिनका आकस्मिक निधन हुआ, उन सब के प्रति हम सब श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। पूरा देश गमगीन है आज। और जिस प्रकार से किसानों की बात कर रहे हैं, किसानों के महान नेताओं ने कल ही घोषणा कर दी थी कि आज से पंद्रह दिसंबर तक किसान घर वापसी करेंगे। ये उचित कदम है। उनके लिए मैं एक शेर कहना चाहती हूँ, बड़ी मुद्दत में उम्मीदों की कलियां मुस्कुराई हैं। मतलब एक साल से ज्यादा समय हो गया कि हमारे किसान भाई सड़कों पर आंदोलित थे और सात सौ छह सात सौ छह से अधिक हमारे राम भक्त किसानों ने किसानों की जानों की आहुति दी, दी है इस काले कृषि कानून के विरुद्ध। और जिस राजनीति की बात कर रहे हैं उस पे मैं कहना चाहती हूँ कि अभी तो हमने कल ही देखा
कौन से किसानों ने मैडम, कौन से किसानों ने कहा, आपने कहा कौन से किसानों ने जान दी है?
सात सौ छह प्लस राम भक्त किसानों ने अपने जानों की आहुति दी है। और जिस जिस राजनीति की बात कर रहे हैं, मैं आपको समझाऊं भाई, वो भी तो राम भक्त हैं।
ये राम भक्त कहां से आ गया एंगल? ये राम भक्त का एंगल कहां से आ गया? किसान तो कोई भी हो सकता है।
आप मेरी बात तो समझें कि जिस राजनीति की बात कर रहे हो, राजनीतिक रोटियों की बात कर रहे हैं। अभी कल ही हमने देखा कि जनरल रावत जी की अंतिम यात्रा में किस प्रकार से उनके उनके अंत्येष्टि में भाजपा के लोगों ने गंदी राजनीति की। सेना हो या अन्य अधिकारी हो, ये जो है जनता और देश के प्रति समर्पित होते हैं, ये किसी पार्टी विशेष के के नहीं होते और अधिकतर इनमें जो है किसान परिवारों से होते हैं।
समाजवादी पार्टी किसानों को राम भक्त कह रही है, क्यों? ये समझ में नहीं आया मुझे।
मैं आपको समझा रही हूँ, पहले एक अहम बात तो आपके संज्ञान, मैं एक अहम बात तो आपके संज्ञान में ले आऊं गौरव जी।
मैं आ रहा हूं मनोज जी, आ रहा हूं।
आप ये समझें कि उनकी अंतिम यात्रा में भाजपा के लोगों ने किसानों के वरिष्ठ नेता,
आप अंतिम यात्रा पे आप जा रही हैं, मैं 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 उस पर नहीं बात कर रहा हूं, राम भक्त पे जवाब दीजिए ना।
अरे मैं किसानों की पहले आपको बात बता दूं, फिर मैं वो भी बात बता रही हूँ उनके।
अरे इतना टाइम नहीं होता नाहिद नाहिद जी, मेरे पास और भी गेस्ट हैं।
अरे महत्वपूर्ण बात है, नहीं तो आप कहिए मैं चुप लगा जाऊं एकदम। अरे उनकी अंतिम यात्रा में किसानों के वरिष्ठ नेता माननीय Rakesh Tikait जी के खिलाफ जो है भाजपा के लोगों ने नारे लगाए। अब ये प्रधानमंत्री जी के लिए इम्तिहान की घड़ी है, उनको उनको साबित करना होगा कि ये भाजपा के वो भाजपा के प्रधानमंत्री नहीं है, वो देश के प्रधानमंत्री है। जिन लोगों जिन भाजपा के नेताओं ने माननीय राकेश टिकैत।
मतलब आप ये कह रही हैं कि समाजवादी पार्टी किसान आंदोलन छोड़ने नहीं जा रही, और आपने एक नया एंगल जोड़ दिया राम भक्त किसान। मुझे समझ में नहीं आया राम भक्त किसान क्यों कह रहे हैं आप लोग। मनोज जी आपको समझ में आ रहा है या आपको समझ में आ रहा है यहाँ पर अभिनव कुमार कोहली?
जी
मैं मनोज जी आ रहा हूँ, एक मिनट एक मिनट अभिनव कुमार कोहली आपको समझ में आ रहा है राम भक्त किसान?
नहीं, गौरव जी, गौरव जी।
मैं नाहिद जी आपको पूरा वक्त दे चुका हूं, मुझे और भी लोगों के पास जाना है। एक मिनट एक मिनट सबको बोलने दीजिए फिर बोलिएगा अभिनव जी।
जी जी सर।
अभिनव जी
जी सर, बिल्कुल समझ आ रहा है। ये उन्नीस सौ नब्बे में जैसे कार सेवकों पर मुलायम सिंह यादव द्वारा गोली चलवाई गई, ये आज तक उसको कवर करते आए हैं कि नहीं। अब इसमें राम भक्त हैं, हम बिल्कुल भी भाजपा के खिलाफ है, सबसे बड़ी अलाई पार्टी है हम देश के अंदर, लेकिन राम भक्त का एंगल सपा उत्तर प्रदेश के चुनाव के लिए इस्तेमाल करना चाहती है, तो मेरी समझ से ये बात।
अच्छा, लेकिन आपको लगता है कि इस चुनाव में किसानों का मुद्दा छाया रहेगा, चाहे प्रियंका गांधी हो चाहे आपके कोई नेता हो, ये मुद्दा उठाएंगे किसान का आंदोलन स्थगित होने के बाद भी और किसानों की घर वापसी के बाद भी?
अ, अ, सर बात ऐसी है कि मुद्दा उठाने की बात इस तरह है कि अ, आंदोलन खत्म होने की बात नहीं है। जब आप जब ये बिल आया, आप देखिए कि राज्यसभा में हमारे एम पी थे राजीव सातव महाराष्ट्र से, अ, अब वो इस दुनिया में नहीं रहे हैं कोविड के दौरान। सर उन्होंने इतना विरोध किया उसका, लेकिन किस तरह से इन्होंने सम-, सर लड़ाई संवाद की है देश में, लड़ाई बिल आने या वापस आ जाने की नहीं है, लड़ाई संवाद की है। जब बिल आया तब भी संवाद नहीं हुआ, जब बिल वापस गया तब भी संवाद नहीं हुआ। बात यह है कि भाजपा संवाद से कब तक भागेगी? दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा दो हज़ार एक, एक, एक,
चलिए अभी भी आप, लेकिन ये बात तय है, इस इस पूरी लाइन में आप सबकी बात से एक बात तय है कि मनोज जी ये आंदोलन का मुद्दा छाया रहेगा चुनाव में।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे सिर्फ TV nine Bharatvarsh पर।